तो Demon Spirit Seed Manual episode eight की शुरुआत होती है युवान से, जो कि अपने स्कूल के अंदर है और उसको बहुत ज़्यादा नींद आ रही है, इसलिए वो सो जाता है, क्योंकि कल रात को उसकी लड़ाई हुई थी इसका इसका लीडर के साथ, उसने मोफाई के साथ फ्यूज़न किया था, प्लस रात में बहुत सारा कांड हुआ था, जिस कारण वो रात को मतलब सो नहीं पाया, जिस कारण अगले जब स्कूल में आया तब उसको नींद आ रही है, जिस कारण वो सो जाता है और उसका जो क्लास टीचर रहता है वो अनाउंस करता है कि देखो यार, जो हमारे क्लास के अंदर आज है ना दो नए स्टूडेंट आने वाले हैं, जिसका मैं इंट्रोडक्शन कराऊँगा, और तभी वो दो नए स्टूडेंट को बुला लेता है और दो नए स्टूडेंट और कोई नहीं, जो सबसे पहले जो प्रिंसेस थी वो रहती है, दूसरी जो अपनी परी थी मोफाई वो रहती है। और क्लास में आने के बाद जो प्रिंसेस है सबसे पहले अपना इंट्रोडक्शन देती है और कहती है मेरा नाम एन क्वीन है और आज से मैं तुम्हारी क्लासमेट रहूँगी। इसके बाद मोफाई का नंबर आता है अपना इंट्रोडक्शन देने का, लेकिन उसको थोड़ी सी शर्म आती है, लेकिन जैसे तैसे वो भी अपना इंट्रोडक्शन दे देती है। उसके बाद उनका टीचर बोलता है अच्छा ठीक है, इसके बाद तुम लोग जाके बैठ सकते हो, तुम्हें जहाँ भी मतलब सीट खाली दिखाई देगा वहाँ पर जाके बैठ जाना। तो जो युवान रहता है युवान के बाजू में सीट खाली रहता है, तो दोनों जाके युवान के बाजू में बैठ जाते हैं। एक युवान की पहली साइड में बैठती है, दूसरा युवान के मतलब दूसरी साइड में बैठ जाती है। और यहाँ पे जो युवान है वो तो मतलब आराम से मजे कर आराम से सोया है, तो उसकी आँख खुलती है और सबसे पहले बाजू में परी को मोफाई को देख के एकदम चौंक जाता है। फिर दूसरी तरफ देखता है तो दूसरी तरफ प्रिंसेस बैठी है, वो और भी चौंक जाता है। उसको समझ नहीं आ रहा कि भाई अभी अभी मैं सो रहा था, आँख खुली तो बाजू में मतलब प्रिंसेस और परी है, आखिर यहाँ पे चल क्या रहा है। और तभी जो प्रिंसेस है युवान से कहती है अरे यार कल रात को है ना हमने बहुत अच्छा गेम खेला था, मतलब उसके बाद से तो मतलब मेरी नींद ही उड़ गई थी और तुम भी गेम खेलने के कारण नहीं सो पाए थे, इसलिए तुम सो सकते हो, तुम अभी फिलहाल के लिए आराम करो। इसके बाद जो मोफाई रहती है वो भी वहाँ से बोलती है कि हाँ ये सही बोल रही है, कल रात को मतलब बहुत ज़्यादा कांड हुआ था जिसके कारण तुम सो नहीं पाए थे, इसलिए तुम अभी के लिए सो सकते हो। और ये बात सुनते ही जितने क्लास वाले रहते हो हैरान हो जाते हैं, सोचते क्या रात को कल गेम खेले थे, क्या कांड किए थे यार इन्होंने, कल रात को क्या हुआ था कि ये सो नहीं पाया, ये दोनों इतनी सुंदर सी लड़कियां क्या बातें कर रहे हैं यार। और तभी जो प्रिंसेस वो बोलते कि हाँ कल रात को जो मतलब कांड वगैरह हुआ था ना उसके बाद से मैं भी नहीं सो पाए थे, इसलिए मैं घर पे जाते आराम से सो गई, लेकिन तुम्हें देखने से ऐसा लग रहा है ना तुम सो नहीं पाए थे, इसलिए फिलहाल के लिए तुम सो जाओ और बाद में मतलब किसी और दिन हम अपना गेम कंटिन्यू करेंगे। जो सुनने के बाद क्लास वाले तो एकदम उनकी आंखें फट जाती है, सोचते हैं अरे क्या बातें कर रहे यार, ये लोग पहले से जानते हैं, पता नहीं इस लड़के ने इन दोनों सुंदर लड़कियों के साथ पता नहीं क्या क्या किया होगा, कौन से गेम के बारे में बात कर रहे हैं। और थोड़ी देर बाद जैसे इनका मतलब लंच ब्रेक रहता है उसमें सारे लड़के हैं उसके क्लास के युवान के पीछे पड़ जाते हैं कि साले यार कैसा कितना एक नंबर कमीना लड़का, तू इतनी इतनी सुंदर लड़कियों के साथ पता नहीं क्या क्या किया, तुझे हम छोड़ेंगे नहीं। और यहाँ पे युवान भागे जा रहा है और चिल्ला रहे कि यार यार मेरे क्या किया यार, इसमें मेरी क्या गलती है, तुम लोग मेरे पीछे क्यों पड़े हुए यार। लेकिन जैसे तैसे ना युवान वहाँ छुप जाता है, उन सारे लड़कों की नज़र से बच जाता है। उसके बाद जो है ना वो लाइब्रेरी की तरफ बढ़ जाता है, ये कह के चलो यार फाइनल जो मेरा इंपॉर्टेंट काम है वो मैं करता हूँ। तो उसकी जो बुक वाली परी है वो हमेशा हमेशा उसके साथ रहती है उसके मोबाइल के अंदर। तो वो पूछती है युवान से इंपॉर्टेंट काम कौन सा इंपॉर्टेंट काम है, तो युवान बताता है कि जो स्कूल में ना यहाँ पे मैं मैजिक सीखने आया था स्पेशली, तो मैं मैजिक सीखने जा रहा हूँ, इसलिए लाइब्रेरी में जाता हूँ, वहाँ पे कोई ना कोई मैजिक का बुक मिल जाएगा। तो लाइब्रेरी में जाता है, बुक रखने लगता है। तो वहाँ पे एक लड़की थी जो कि मतलब ऊपर आसमान में बैठी थी, मतलब बुक शेल्फ पे वो बैठी थी। तो युवान से बोलती है कि अरे भाई तुम यहाँ क्या करने आए हो, तुम्हें बुक चाहिए क्या? तो युवान बोलता है कि हाँ मुझे एक मैजिकल बुक चाहिए, क्या मुझे मिलेगा? तो लड़की पूछती है अच्छा ठीक है मिल जाएगा, लेकिन किस चीज़ के चाहिए, मतलब कौन सा मैजिक तुम्हें सीखना है? तो ये सुनने तो युवान बोलता है मुझे मतलब प्लांटिंग का चाहिए, मतलब जिसमें खेती वगैरह किया कर सकते हैं, अच्छे से गार्डनिंग कर सकते हैं, उसका मैजिक का चाहिए। तो वो आती है नीचे अपने मैजिक से वो पांच बुक लाती है, युवान की तरफ देती है और कहती है अच्छा ठीक है ये पांच बुक है ना तुम्हारे काम आएगी, लेकिन जिस हिसाब से तुम्हारा लेवल है ना फ़िलहाल के लिए मैं तुम्हें पाँच नहीं दे पाऊँगा, लेकिन इसमें से तुम दो ले सकते हो मतलब मैं तुम्हें दो दे सकती हूँ। तो युवान दो ले लेता है। तो युवान वो दोनों बुक लेके मतलब एक लेक था, उसके किनारे पहुँच जाता है खुश होकर फाइनली मतलब मुझे बुक मिल चुका है, जिसके ज़रिए मैं मैजिक सीखूँगा और मुझे दो मतलब पैरी के जो सीड मिली है ना, उसके ज़रिए मैं और परी उसके अंदर से निकालूँगा। तभी जो उसके बुक वाली परी वो कहती है कि नहीं भाई, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता यार, आप गलत समझ रहे, ऐसा नहीं हो पाएगा कि जो बुक आप लेके आए हैं ना, वो नॉर्मल प्लांटिंग के लिए है मतलब उससे आप नॉर्मल खेती बाड़ी कर सकते हो, उससे फूल वगैरह उगा सकते हैं, उसे परी के सीड को आप नहीं खोल पाओगे। और ये सुनते जो युवान रहता है सदमे में चला जाता है, सोचता है यार अगर तुम्हें पता था तो मुझे पहले बता देना चाहिए था, आप बता के क्या मतलब हो रहा है। ये सुनने के बाद बुक वाली परी बोलते कोई बात नहीं, टेंशन मत लीजिए, इसका मतलब रास्ता है मेरे पास, एक काम कीजिए, जो बुक है ना बस वो मेरे पास लाइए, उसका इन्फॉर्मेशन वगैरह मैं अनलॉक कर सकती हूँ और मुझे तरीका पता चल जाएगा कि ये जो मतलब कैसे इसको अनलॉक करना है, जो परी वाली सीड है उसको कैसे अनलॉक करना है मुझे पता चल जाएगा। तो युवान बुक बाजू में लाता है, उसके बाद जितना उसका इन्फॉर्मेशन वगैरह डिटेल वगैरह है ना परी सब वो अपने दिमाग में भर लेती है और उसके बाद वो बताती है अगर ठीक है मुझे पता चल चुका है। और इसके बाद जो युवान है वो मतलब सीड अपने हाथ के सामने लेके आगे करता है, जैसे आगे करता है ना उसका पूरा डिटेल वगैरह दिखने लगता है कि ये जो सीड है ये कितने साल से मतलब बंद है और इसको कैसे अनलॉक किया जाएगा। तो उसमें से एक जो सीड है उसमें सबसे पहले ये लिखा था कि जिस कोई एक तालाब में जाओ, तालाब के अंदर है ना लोटस का फूल होना चाहिए और लोटस का फूल ना लेटेस्ट होना चाहिए, मतलब हाल फ़िलहाल में जो उगा हो उसके अंदर डाल दो, जैसे ही मतलब थोड़े समय बाद तो फिर उसके अंदर से परी निकल जाएगी। और जो दूसरा सीड था, दूसरे सीड में ये लिखा था कि जो चांदनी रात है, चांदनी रात में तुम इसे छोड़ देना, इसमें से मतलब परी निकल जाएगी। तो युवान ऐसे ही करता है, उसके सामने जो तालाब था सबसे पहले उसके अंदर नॉर्मल लोटस के फूल डालता है और अपना थोड़ा सा पावर यूज़ करके उसमें जो लोटस का फूल पैदा कर देता है और एक सीड को उसके अंदर डाल देता है और दूसरे सीड को ऐसे ज़मीन पर छोड़ देता है कि वो चांदनी रात मतलब उसी समय मतलब वो रात चांदनी रात का था, तो वेट करने लगता है कि हाँ भाई अब होगा कि नहीं होगा। और ऐसा करते करते वो तीन चार दिन मतलब वेट करता है लेकिन कुछ भी नहीं होता। लेकिन तो भी युवान मतलब हार नहीं मानता और वो इंतजार करते रहता कि आज नहीं तो कल तो हो ही जाएगा। और तभी कुछ दिन बाद जो मोफाई है वो भी युवान के पास पहुंचती है और वो भी युवान के साथ फिर इंतजार करने लगती है कि हाँ भाई युवान जब तक इंतजार करता है तब मैं भी इंतजार करती हूँ। और फिर सीन शिफ्ट होता है उसी कबीस का राजा पर। अब गाइस हमें पता नहीं इसके साथ क्या हुआ, मतलब इससे पहले ऐसा लगा था कि ये पकड़ा जाएगा लेकिन अभी तक पकड़ा नहीं गया है। और जो कबीस का लॉर्ड एक बंदे के पास जाता है और ऐसा देखने से ऐसा लग रहा है कि जो बंदा है ना वो कहीं का राजा है और उसके पास जाती है जो कबीस का लॉर्ड है वो झुक जाता है, कहता है प्लीज़ मुझे माफ़ कीजिए, जो मेरा काम आपने दिया था ना प्रिंस को उसको खत्म करने का वो मैं नहीं कर पाया, उसमें मैं फेल हो गया, तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए। तो ये सुनने के बाद जो बंदा रहता है ना जिसके लिए मतलब वो उस कबीस का लॉर्ड काम करता है, उस सबसे पहले ताने मारने लगता है, इसको चिल्लाने लगता है, कहता है साले तू मतलब उस कबीस का लॉर्ड है, कोई नॉर्मल कबीस नहीं है, तुझे मतलब मैंने इतना ट्रेनिंग वगैरह दिया था, तेरे पीछे पता नहीं पैसे वगैरह खर्च किए थे, तुझे पूरा अच्छे से डिटेल वगैरह बताया गया था, सब कुछ तो जो भी प्लान था ना प्रिंसेस को मारने का वो सब पहले से तैयार था, लेकिन एंड में तो आखिर फेल हो गया, ऐसे कैसे तो फेल हो गया, मुझे इसका जवाब चाहिए। ये सुनने के बाद कभी इसका लॉर्ड कहता है कि क्योंकि जो प्रिंसेस थी ना वो अकेली नहीं थी, उसके साथ एक लड़का था, उस लड़के के पास एक परी भी थी जिसके बारे में हजारों साल से कहानी है कि महान महान परियाँ होती है, वो परी उसके बाद उसके साथ थी। तो ये सुनने के बाद जो किंग रहता है वो कहता है अच्छा ऐसी बात है, अगर ऐसी बात है तो मैं उस परी को ले सकता हूँ, परी की पावर यूज़ करके मैं पूरी दुनिया पर राज कर सकता हूँ। तो ये सुनने के बाद उस कभी इसको लॉर्ड कहते हैं कि हाँ आप ऐसा कर सकते हैं, लेकिन वो जो परी है ना अपने मालिक को पहचानती है तो वो आपका बात तो नहीं सुनेगी। तो ये सुनने का जो किंग कहता है ऐसी बात है, अगर ऐसी बात है तो जाके उसको ओनर को मार दो मतलब जो उसका मतलब ओनर है उसको जाके मार दो, उसके बाद तो परी मेरी हो जाएगी। और फिर सीन शिफ्ट होता है युवान पे, जो कि अभी भी उस तालाब के पास है और परी का जो सीड है उसके अंदर से परी का निकलने का इंतज़ार कर रहा है, लेकिन अब सात दिन हो चुका है, अभी तक निकली नहीं है। लेकिन तभी जो तालाब था उसके अंदर से ना अजीब सी लाइट निकलने लगती है तो युवान के भी आँख खोलता है और देखता है कि भाई चलो फाइनली परी निकलने वाली है। और तभी जो सीड है वो जो मतलब परी का सीड था जो जो उसने तालाब के अंदर डाला था, वो धीरे धीरे निकल के बहुत बड़ा लोटस के फूल में बदल जाता है और तभी जो लोटस का फूल है पूरा खिलता है, उसमें से एक परी निकलती है जो देखने के बाद जो युवान है वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है कहता है कि चलो यार फाइनली सात दिन के इंतज़ार के बाद परी निकली गई। लेकिन वो जो परी वो जैसी बाहर निकलती है वो कहती है कि झूठ, सब कुछ झूठ है यहाँ पे, जो कुछ है सब कुछ झूठ है। और युवान के पास देखते हुए कहती है कि साले तू है ना कमीना, मैं तुझे छोड़ूँगी नहीं, मैं तुझे जान से मार डालूँगी। और ये देखने के बाद युवान के फट के हाथ में आ जाती है और कहते हैं कि अरे यार ये ये परी भी मेरे पीछे पड़ गई। सबसे पहले मोफाई को जब मैंने निकाला था उसके सीट के अंदर से, वो भी मेरा जान लेना चाहती थी और ये भी मेरा जान लेना चाहती थी। पता नहीं जिस बंदे ने इसको परी बनाया है उसने अब क्या कर दिया है। तो वो मोफाई से मदद मांगने लगता है, कहता है प्लीज़ यार मोफाई मेरी जान बचा लो यार, वरना ये मुझे मार डालेगी। लेकिन मोफाई बोलती है इसमें मेरी क्या गलती यार, तूने मतलब उसको प्लांट किया था, तूने उसको अपनी सीट के अंदर से निकाला था, तो इसमें तेरी गलती है, तू अकेले उसे संभाल। और तभी वो जो परी थी दूसरी वाली वो हमला करने के लिए आ जाती है युवान की तरफ़, लेकिन जो मोफाई उसको बचाने के लिए तैयार हो जाती है। लेकिन तभी अचानक से दूसरे जगह पर लाइट जलने लगता है, मतलब उसमें से लाइट जल रहा था, जो दूसरा सीट था ना उसमें से लाइट जलता है और जो दूसरा सीट है उसमें से भी एक अजीब सा प्लांट निकल रहा है और प्लांट निकलने के बाद उसके अंदर से भी एक फूल निकलता है और जैसे वो फूल मतलब खिलता है उसके अंदर से दूसरी परी भी निकल जाती है। और जैसे दूसरी परी निकलती है, जो पहली वाली परी थी ना वो जाती है दूसरी वाली के पास और कहती है अरे बड़ी बहन यार हम लंबे समय बाद मिले हैं, मैंने आपसे वादा किया था ना कि हम कभी अलग नहीं होंगे, देखिए हम कभी भी अलग नहीं होंगे, हमेशा आपके साथ रहूँगी। लेकिन जो दूसरी वाली परी है उसको समझ नहीं आ रहा क्या बड़ी बहन क्या मतलब मैं तुम्हारी बड़ी बहन हूँ तो मेरी छोटी बहन है। तो पहली वाली परी बोलती है कि हाँ आपने सही कहा, मैं आपकी छोटी बहन हूँ। और फिर उसको भी याद आ जाता है, दोनों मतलब काफ़ी ज़्यादा खुश है कि हम लोग लंबे समय बाद एक दूसरे से मिल गए। और ये देखने के बाद दीवान के फट के और चौसठ हो जाते हैं कि अरे यार पहले तो एक थी अब दूसरी भी आ गई, अब पक्का ये दोनों मिलकर मेरे पीछे पड़ जाएँगे। तो वो जाता है मोफाई से मदद माँगता कहता है प्लीज़ मोफाई यार कुछ भी हुआ तो प्लीज़ मुझे जान से बचा लेना। लेकिन जो दूसरी वाली परी है वो युवान को कुछ भी नहीं बोलते, कहते हैं यू यू मास्टर देखिए हम लंबे समय बाद फाइनली हम मिल ही गए हैं और अपना स्कर्ट हल्का सा उठा के एकदम क्यूट बनने की कोशिश करती है। जो देखने के बाद मतलब युवान को कुछ भी समझ नहीं आ रहा, कह रहे भाई क्या हो रहा है, इससे पहले जितनी भी परी आती थी वो हमेशा मुझे मारने की कोशिश कर रही थी, लेकिन ये तो भरा मतलब क्यूट बन के मुझे दिखा रही कि देखिए हम लंबे समय बाद वापस मिल चुके हैं। उतने में जो पहली वाली परी थी वो दूसरी वाली के पास जाती है, बोलती अरे आप क्या कर रहे हैं यार, आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, ऐसा मत कीजिए। तो दूसरी वाली बताती है कि देखिए ये मेरे मास्टर है और इन्होंने मुझे कहा था कि जब हम कभी भी मिलेंगे तो प्लीज़ अपना क्यूट बर्ताव करना, मैं वही कर रही हूँ। तो पहली वाली बोलता है अच्छा ऐसी बात है तो मैं आपकी छोटी बहन हूँ तो मैं भी आपके साथ करूँगी। तो वो भी दोनों बहनें मिलकर ऐसे करने लगती है, अपना स्कर्ट हल्का सा उठाती है और जैसे आने में गल करते हैं ना कि देखो मैं प्यारी लग रही हूँ कि नहीं, तो ऐसे दोनों करते हैं। युवान से पूछते देखिए हम प्यारी लग रही कि नहीं, और ये देख के युवान के मुँह में भी पानी आ जाता, सोचता रहे भैया क्या माल यार सामने मज़ा ही आ गया। लेकिन पीछे से मोफा उसको डराती है, कहती है साले ठहर की नज़र मत ले, दूर रख उनसे आंखें। और ये देखिए युवान की भी फट जाती है, इसलिए अपने मुंह से पानी वो हटाता है और बुक वाली परी से बोलता है अच्छा ठीक है इन दोनों परी को वापस अपने बुक में भेज दो, मतलब फिलहाल के लिए बाहर रहने में मतलब थोड़ा खतरा है इसलिए वापस भेज दो। तो दोनों परी को वापस बुक में भेज देते हैं और दोनों को भेजने के बाद यहाँ पे जो युवान है वो बहुत ज़्यादा खुश हो कहते हैं देखो फाइनली मुझे दो परी और मिल गई। और पीछे से मोफाई बोलते कि हाँ हाँ दो परी मतलब दो मासूम सी परी एक ठरकी के हाथ में लग गई। तो युवान बोलते यार ऐसा क्यों बोल रही यार, मैं तुम्हारा ओनर हूँ, ऐसा थोड़ी ना बोलते यार। इसके बाद जो युवान है वो मोफाई से कहते हैं लगता है उस बंदे ने ढेर सारी परी बनाया है, मतलब वही बंदा जिसने तुम्हें धोखा दिया था उसने तुम्हें परी बनाया और साथ ही में ढेर सारी परी बनाया, तो जितने भी परी है उस सब के बारे में पता करूंगा और सबको देखना बाद में रिलीज़ कर दूंगा उनको, मतलब सच्चाई वगैरह बताकर। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है अगले दिन और जो मतलब स्कूल के डायरेक्टर थे ना उसने युवान को बुलाया था, तो युवान उसके पास जाता है और युवान जाने के बाद पूछता है अच्छा ठीक है आपने मुझे बुलाया था, क्या हुआ क्या काम है। तो डायरेक्टर कहती है अच्छा ठीक है तुम आ चुके हैं, अब तुम्हें मरना पड़ेगा। और ये चैप्टर यहीं पे ख़त्म हो जाता है। तो मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।